तो दोस्तों आज है 13 सितंबर 2023, बात करेंगे इस वीडियो पे रेलवे सेक्टर की दिग्गज कंपनी IRFC share के बारे में, जो कि लास्ट एक से डेढ़ हफ्तों के भीतर बहुत ही अनएक्सपेक्टेड रिटर्न दिया था और लास्ट दो दिन से शेयर में प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिला। कल यानी ट्यूसडे के दिन भी शेयर करीब करीब देखा जाए दो ढाई परसेंट नीचे आके क्लोजिंग दिया, बट आज की डेट पे शेयर में कुछ ज़्यादा ही गिरावट देखने को मिल गया। ऑलमोस्ट 4.89% गिरावट में शेयर क्लोजिंग दिया अठहत्तर रुपये पचहत्तर पैसे पे। और ये गिरावट शुरू में हमने देखा था फर्स्ट वन आवर पे जब बाजार पे भी करेक्शन हुआ था, खास करके बैंक निफ्टी बहुत नीचे पहुंच गया था, निफ्टी फिफ्टी के अंदर भी करेक्शन हुआ था पहले एक घंटे के भीतर। तब हमने देखा ये शेयर जो है करीब करीब आज अपना इंट्राडे लो भी टच किया पचहत्तर रुपये चालीस पैसे पे। अब देखिए गिरावट के पीछे क्या रीज़न है, ये ऑलरेडी मैं कल एक वीडियो में डिस्कस कर चुका हूँ कि नॉर्मली देखिए जब कोई शेयर चलता है उसके बाद एक लेवल जाने के बाद एक प्रॉफिट बुकिंग आपको देखने को मिल सकता है, ठीक है, वो एक्सपेक्टेड है। और यहाँ पे हमें प्रॉफिट बुकिंग बेसिकली देखने को मिल रहा है। जैसे कि आप देख सकते हो ज़्यादा पुराने बात नहीं है, सितंबर की फर्स्ट एकदम फर्स्ट डे से ही इसमें चलना शुरू हुआ। एकदम अगर हम बॉटम से लेकर टॉप तक कैलकुलेट करें तो देखा जाए लगभग दस ट्रेडिंग सेशन के अंदर, ज़्यादा नहीं, मतलब दो हफ्ता भी आप इसे कंसिडर नहीं कर सकते, और लगभग देखा जाए सात से दस ट्रेडिंग सेशन के भीतर भीतर शेयर ने ऑलमोस्ट सेवेंटी परसेंट के ऊपर दोस्तों रिटर्न दिया था। तो कोई शेयर अगर सात से दस दिन के भीतर सेवेंटी परसेंट को रिटर्न देता है तो ऑफकोर्स यहाँ पे दोस्तों आपको एक प्रॉफिट बुकिंग मेजर देखने को मिल सकता है। और खास करके जब बड़े कंपनी हो, क्योंकि इसका मार्केट कैप भी आप देख सकते हो आज की डेट पे बढ़ते बढ़ते लाखों करोड़ के ऊपर पहुँच चुका है, ठीक है। तो दोस्तों बेसिकली जो गिरावट हुआ नॉर्मल एक प्रॉफिट बुकिंग है, जो कि कल भी देखने को मिला, आज भी देखने को मिला बहुत सारे शेयर में, ठीक है, कुछ कुछ से रिकवर भी किया। अब जो बात यह है, आज से लगभग कुछ दिन पहले हमने देखा था कंपनी अपनी फाइनेंशियल रिजल्ट के साथ डिविडेंड का अनाउंसमेंट किया था। तो बेसिकली उसका जो एक्स डेट है काफ़ी नज़दीक पहुंच चुका है। तो चलिए जो मैं थंबनेल पे मेंशन किया कि कल अगर आपको खरीद लिया IRFC की शेयर तो आपको साथ में मिलेगा, क्या मिलेगा, कितना मिलेगा, सब कुछ मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए कंपनी आज से लगभग एक डेढ़ हफ्ते पहले ही उसका एक्स डेट जो फाइनलाइज किया था और कंपनी यहाँ पे फाइनल डिविडेंड रिकमेंड किया था शेयर होल्डर के लिए सेवेंटी पैसे, मतलब ज़ीरो पॉइंट सेवन ज़ीरो रुपीज़ का, जिसका एक्स डेट कंपनी यहाँ पे फिक्स्ड किया था फिफ्टीन सितंबर 2023 को। एज पर एक्स डेट आपके हाथ में सिर्फ एक दिन बाकी है, मतलब कल, कल यानी चौदह तारीख को अगर आपने IRFC का शेयर परचेस किया तो आप दोस्तों सत्तर पैसे डिविडेंड पाने के लिए एलिजिबल शेयर होल्डर बन जाएंगे। और ऑफकोर्स आपके दिमाग में ये तो आया होगा कि शेयर का प्राइस है पचहत्तर अठहत्तर रुपये के आसपास, तो यहाँ पे सत्तर पैसे डिविडेंड मिलने से क्या फ़ायदा। तो दोस्तों आप इसको इस नज़र से मत देखिए, ये नज़र से देखिए कि आज से लगभग छः महीने पहले या बोल सकते हो जब ये डिविडेंड डिक्लेयर कंपनी किया था उस टाइम पे इस शेयर का प्राइस एक्चुअल में बहुत लो था, ठीक है, बहुत कम था। ये जो तेज़ी हमें देखने को मिला वो तो लास्ट डेढ़ दो हफ्तों में देखने को मिला। तो जिनके पास सपोज यहाँ पे थर्टी रुपीज़ के प्राइस में शेयर है, थर्टी फाइव रुपीज़ के प्राइस में शेयर है, तो उनके लिए तो मैं बोलूँगा बहुत अच्छी डिविडेंड है, क्योंकि अगर आप इसको नॉर्मल डिविडेंड यील्ड के रूप में देखोगे, कंसीडर करोगे, क्योंकि कंपनी अगर देखा जाए साल में दो बार डिविडेंड देता है। जैसे कि देखिए इक्कीस में भी दो बार दिया था, एक बार एक रुपये पाँच पैसे, उसके बाद देखिए सतहत्तर पैसे का।
2022 में भी हमने देखा दो बार कंपनी डिविडेंड दिया था, एक तिरसठ रुपये का, दूसरे टाइम दिया था यहाँ पे अस्सी सॉरी तिरसठ पैसे का, दूसरे बार दिया था अस्सी पैसे का। इस बार देखिए ऑलरेडी कंपनी सत्तर पैसे का डिविडेंड दे दे चुका है। हो सकता है कि नेक्स्ट क्वार्टर रिजल्ट के साथ कंपनी फिर से और एक बार डिविडेंड डिक्लेयर कर सकता है, ठीक है। तो I guess कि ये जो डिविडेंड है जो पुराने शेयर होल्डर के उनके लिए तो बहुत अच्छी बात है। तो क्या डिविडेंड को देख के इन्वेस्ट करना चाहिए? तो बिल्कुल नहीं, चाहे कितने भी रुपए का कंपनी डिविडेंड दे दे, चाहे कितने भी कम रुपए का दे दे, हमेशा अगर आपको लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करना है शेयर को तभी जाके इन्वेस्ट करना। अब बात ये आज की डेट पे दो और इंपॉर्टेंट अपडेट आया, जैसे कि हमने देखा कि ये जो सारे शेयर रेलवे सेक्टर की जैसे कि जिसमें काफ़ी तेज़ी देखने को मिला, जैसे कि IRFC हो गया, आरवीएनएल हो गया, इरकॉन हो गया, इस टाइप की शेयर में क्या करना चाहिए। यहाँ पे दोस्तों एनालिस्ट की तरफ से कुछ स्टेटमेंट दिया, चलिए थोड़ा सा मैं आपको शेयर करना चाहूँगा कि एनालिस्ट का क्या कहना है, तो ध्यान से देखना। Such correction are healthy for the market and opportunity for the investors to accumulate quality stocks, but investor should study the business before investing. तो यहाँ पे क्लियर कट मेंशन किया इस टाइप की जो कंपनीज है जो कि बहुत ही फ्यूचरिस्टिक कंपनी है, लगातार हमने देखा रेलवेज के ऊपर इन्वेस्ट हो रहा है, ठीक है, लगातार रेलवेज को यहाँ पे प्रोजेक्ट मिल रहा है, कॉन्ट्रैक्ट मिल रहा है। तो इस टाइप की कंपनी जो यहाँ पे मेंशन किया, इस टाइप की जो हेल्थी करेक्शन, यहाँ पे वर्ड को ध्यान से सुनना, बहुत ही अच्छी वर्ड यूज़ किया कि हेल्थी करेक्शन, क्योंकि यहाँ पे कोई इंटरनल इशू या इंटरनल मैटर कुछ भी नहीं है, नॉर्मल प्रॉफिट बुकिंग देखने को जिसे आप एक हेल्थी करेक्शन के रूप में कंसिडर कर सकते हो। तो हेल्थी करेक्शन के टाइम पे यहाँ पे मेंशन किया आपके लिए एक अपॉर्चुनिटी है, मतलब एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी आप बोल सकते हैं। इस टाइप की कंपनी काफ़ी डिस्काउंटेड प्राइस में मिल जाएगा अब, जो कि इसके ऑल टाइम हाई से। तो यहाँ पे क्लियर कट पहले जो एनालिस्ट ने मेंशन किया यहाँ पे आप थोड़ा थोड़ा करके बाई ऑन डिप्स में शेयर को परचेस कर सकते हो। दूसरा एनालिस्ट जो यहाँ पे मेंशन किया, one should avoid those counters where valuation have stretch beyond the fundamental strength and the company, more correction is caution in this counter, the one should buy on quality names. तो बेसिकली पे इन्होंने ये बोलने की कोशिश किया कि आज की डेट में शेयर स्ट्रेच्ड होते होते, मतलब बेसिकली भागते वक्त, मतलब तेज़ी होते होते इसका जो वैल्यूएशन है, मतलब जो आज से लगभग छः महीने पहले इसका पी रेशियो सपोज था वो काफ़ी नीचे था, आज की डेट में देखिए इसका पी रेशियो काफ़ी बढ़ चुका है, पीवी रेशियो की बात करें वो भी बढ़ चुका है, ठीक है। तो जिसका जो वैल्यूएशन है काफ़ी स्ट्रेच्ड हो, हो चुका है। तो यहाँ पे ये मेंशन किया कि कंपनी का जैसे जैसे फंडामेंटल थोड़ा बहुत यहाँ पे और स्ट्रांग होगा, आई थिंक यहाँ पे आपको जाना चाहिए। यहाँ पे दूसरे एनालिस्ट ने मेंशन किया। नेक्स्ट अगर हम बात करें और एक वेबसाइट में दोस्तों, कुछ एनालिस्ट ने अपना अपना स्टेटमेंट दिया, यहाँ पे भी मैं आपको थोड़ा दिखा देता हूँ कि यहाँ पे जो एनालिस्ट हैं क्या स्टेटमेंट दिया, ये देखिए। All railway stocks has been good profit booking in last two session, जो कि कल और आज हमें देखने को मिला। As an indicators were a bit overbought, जो कि आगे हम डिस्कस करेंगे टेक्निकल चार्ट पैटर्न को बेस करके कि एक्चुअल में आपको इन्वेस्ट करना चाहिए या थोड़ा वेट करके इन्वेस्ट करना चाहिए, देखते जाइए। Also the profit booking is in line with profit booking in mid cap space. Obviously last दो दिन पे हमें मिड कैप और स्मॉल कैप स्पेस में हमें थोड़ा प्रॉफिट बुकिंग देखने भी मिला, ये बात भी सही है।
Had given astounding move last few months, जो कि हमने देखा लास्ट कुछ टाइम से काफ़ी अच्छे रिटर्न भी दिया। Going ahead the stocks are likely to be uptrend but the performance may not be similar to recent run. तो बेसिकली हमने देखा लास्ट क्वार्टर में इन्होंने ये मेंशन किया बोलने के लिए कि लास्ट क्वार्टर में कंपनी का रिजल्ट ऐसा कुछ खा, खास नहीं आया। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे IRFC का जो रिजल्ट है जून क्वार्टर का, एक तो रेवेन्यू के अंदर भी ड्रॉप था, नेट प्रॉफिट के अंदर भी ड्रॉप था, इवन कंपनी का अर्निंग पर शेयर काफ़ी डाउन हो चुका है। इवन अगर हम बात करें कंपनी का जो नेट प्रॉफिट मार्जिन, उसमें भी हल्का फुल्का हमें इंपैक्ट देखने को मिला। तो यहाँ पे दोस्तों एनालिस्ट द्वारा यही बोलने की कोशिश किया, साथ साथ ये भी मेंशन किया ideally trader should use dips to add long with a potential view in point. तो साथ साथ इन्होंने ये भी मेंशन किया कि चाहे तो यहाँ पे आप बाई ऑन डिप्स में मतलब थोड़ा थोड़ा करके इनमें इन्वेस्ट कर सकते हो। यहाँ पे दोस्तों एनालिस्ट ने अपना जो टारगेट प्राइस भी मेंशन किया, जैसे कि IRFC की केस में मेंशन किया अस्सी रुपये का टारगेट, इरकॉन की केस में मेंशन किया एक सौ साठ रुपये का टारगेट और आरवीएनएल की केस में मेंशन किया दो सौ रुपये का टारगेट। तो दोस्तों ये तो मैं बोलूँगा अस्सी रुपये का टारगेट कोई बहुत बड़ी बात नहीं, रिसेंट टाइम में शेयर टच भी किया था, पर आई थिंक यहाँ पे शेयर थोड़ा बहुत कंसोलिडेट भी करने का चांस है। फिलहाल अगर हम बात करें आज की रेट पे, शेयर में गिरावट होने के बावजूद भी लगभग चार हज़ार चार सौ चौंतीस क्वांटिटी का शेयर ऑलरेडी ये मॉडल लग चुका है और आज की डेट पे एक डिसेंट टाइप का हमें डिलीवरी भी देखने को मिला। अब चलिए दोस्तों मैं आपको सीधा टेक्निकल चार्ट पैटर्न को लेकर चलता हूँ, वहाँ पे जाके इस टॉपिक को और थोड़ा अच्छे से डिटेल में कर लिया। IRFC की लास्ट तीन महीने की कैंडल स्टिक चार्ट पैटर्न शुरुआत करेंगे एनालिसिस, बट उसके पहले अगर आपको वीडियो भी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक करके जरूर इनकरेज करना। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो IRFC का जो शेयर है लगातार चलते थे, कुछ दिन पहले तो बहुत ही ज़्यादा हाईली ओवरबॉट जोन पे था, स्टिल दो दिन से गिरावट हुआ। आज भी आप देख सकते हो ये जो शेयर है आर इंडेक्स वाइज इसका जो जोन है ओवरबॉट जोन पे आपको देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे लास्ट टाइम हमने देखा था जब शेयर हमने लगभग पचहत्तर तिहत्तर रुपये तक पहुंचा था, दो तीन दिन के लिए यहाँ पे आप देख सकते हो, ज़्यादा टाइम नहीं, दो तीन दिन के लिए शेयर सत्तर के ऊपर एक यहाँ पे सपोर्ट मिला था। तो चलिए इस चार्ट पैटर्न को और छोटा छोटे शॉर्ट टाइम में देखते हैं। ये देखिए जो चीज़ मैं आपको बोल रहा था, ये देखिए साइड में देखिए ये जो सत्तर का जो ये जो ट्वेंटी डेज़ की है यानी ब्लू कलर का लाइन, वो भी धीरे धीरे ऊपर शिफ्ट हो रहा है। और यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ एक दो दिन के लिए शेयर को यहाँ पे अच्छे से सपोर्ट भी मिला था। कौन सा लेवल पे, सेवेंटी से लेके सेवेंटी टू का नंबर। तो आई थिंक इस बार अगर करेक्शन हुआ या शेयर कंसोलिडेट किया, मे बी शेयर सत्तर के ऊपर कंसोलिडेट करने का चांस है, यानी यहाँ पे सपोर्ट मिलने का भी चांस है, क्योंकि जो इंडिकेटर्स है वो भी धीरे धीरे ऊपर शिफ्ट हो रहा है। एट द सेम टाइम यहाँ पे कुछ टाइम पहले एक अच्छा सपोर्ट भी मिला था। तो आई गेस कि अगर आपको IRFC का शेयर परचेस करना है, नो डाउट अच्छी ऑप्शन है लॉन्ग टर्म के लिए, ठीक है। तो आपका जो बाइंग रेंज होना चाहिए सत्तर से लेके बहत्तर रुपये का लेवल, ये बेस्ट लेवल है IRFC में अभी धीरे धीरे करके इन्वेस्ट करने का, क्योंकि इसके पहले भी हमने देखा था, देखिए शेयर जब मूव करता है, ये देखिए एकदम कंसोलिडेशन फेज, फिर ऊपर की तरफ तेज़ी, ध्यान से ऑब्जर्व कीजिए, फिर हल्का करेक्शन के साथ फिर से कंसोलिडेशन फेज, फिर देखिए तेज़ी, अभी देखिए शेयर में गिरावट हो रहा है, थोड़ा बहुत यहाँ पे कंसोलिडेट करेगा, उसके बाद शेयर में फिर से हमें मोमेंटम जनरेट होता हुआ नजर आएगा। तो आई गेस कि आपको अभी थोड़ा बहुत वेट कर जाना चाहिए, बाद में जब मौका मिलेगा मैं ऑफकोर्स आपको अपडेट दे दूंगा वीडियो के थ्रू। तो जिस वजह से आपको सिर्फ और सिर्फ चैनल को सब्सक्राइब करके रखना है। बाकी बोलिंजर बैंड की बात करें तो यहाँ पे भी बोल जो बोलिंजर बैंड है वो काफ़ी एक्सपेंड कर चुका है और I guess कि यहाँ पे देखें शेयर बहुत ऊपर पहुँच गया था, बोलिंजर बैंड के बाहर पहुँच गया था, अभी शेयर भीतर आ चुका है। तो आई थिंक यहाँ पे थोड़ा बहुत कंसोलिडेट होना चाहिए। तो आपको I think wait and watch का स्ट्रेटेजी अपनाना चाहिए, थोड़ा बहुत कंसोलिडेट होने के बाद इन्वेस्ट कीजिए। ठीक, मिलता है नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद। वीडियो को यहीं पे वाइंड अप करता हूँ।